स्टूडेंट्स, IIT JAM 2023 का Question Number 15। Again this question, Question Number 15, ये भी आपका सिंपल क्वेश्चन है और सिंपल डिस्ट्रीब्यूशन से है। आई थिंक CLT, मैं इसको CLT ही मानूँगा। हाँ जी, लगभग CLT का ही क्वेश्चन है ये, क्वेश्चन में कोई रॉकेट साइंस नहीं है क्वेश्चन के अंदर। आई I D दे रखा है बेटा, random variable this this this, S N हो गया आपका एक्स बार, ओके, और टी एन हो गया summation X I square by N, और फिर ये सारी अल्फा 1, अल्फा 2, अल्फा 3, अल्फा 4, ये सब निकालना है आपको, करेक्ट। चलिए जी निकालते हैं फिर इसमें ये खेला खेला जाए आपके साथ। तो पहले सबसे पहले बच्चों यहाँ एक्स आई डाल दो, या तो 0 है या 1 है या 2 है। Probability ऑफ एक्स आई डाल दो, वन बाई थ्री है, वन बाई थ्री है और वन बाई थ्री है। फिर आपको मीन निकालना है, फिर आपको एक्सपेक्ट ऐसे निकालना है, तो ये सब आपको निकालना ही है, right. So I am giving you directly, मैं आपको ये चीज़ दे ही देता हूँ। तो याद रखना कि expectation of X one is 1, expectation of x two is five by three, और सॉरी एक्स टू तो है नहीं, एक्स वन का स्क्वायर, एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स वन का cube, you may might be requiring it 3, and expectation of X I one की पावर 4 विच इज सेवनटीन बाई थ्री। ये आ गया आपके पास, राइट। सबसे पहले एक्स बार पे बात करते हैं। एक्स बार मतलब एस एन आपका, एस एन किसके बराबर है बेटा, एक्स बार के। वो फॉलो करेगा normal with mean mu and variance sigma square by N. This is the formula. तो this is mu. Now we need to find the variance of X, and for variance of X students हमारा वेरिएंस निकल के आया टू बाई थ्री। ये सब आप खुद निकाल सकते हैं, मैं इसमें टाइम नहीं ख़राब करूँगा आपका। तो means S N follows normal with mean 1 and variance two by three N. Got it? तो एस एन का डिस्ट्रीब्यूशन मिल गया। इसी तरह से स्टूडेंट्स हमें निकालना है टी एन का डिस्ट्रीब्यूशन भी। तो टी एन के लिए we need to find expectation of X square तो है ही, साथ में वेरिएंस ऑफ एक्स स्क्वायर भी चाहिएगा।
भाई एक्सपेक्टेशन एक्स स्क्वायर है तो वेरिएंस ऑफ एक्स स्क्वायर भी चाहिएगा ट्वेंटी सिक्स बाय एन। आगे आप निकालते रहिएगा अपने आप। अब टी एन का डिस्ट्रीब्यूशन क्या हो जाएगा मैं लिख देता हूँ वहीं पे भी। तो टी एन का डिस्ट्रीब्यूशन हो जाएगा आपका T N will be normal expectation of summation X I square by N comma variance of summation X I square by N. Okay, और ये बात तो सबको पता है बेटा, वन बाय एन बाहर आ गया, एक्सपेक्टेशन ऑफ समेशन मतलब एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स वन का स्क्वायर, ये वन अपॉन एन स्क्वायर बाहर आ गया which is N times variance of X one का स्क्वायर। तो this got cancelled out, this got cancelled out, तो which is normal expectation of X one square is five by three comma variance of X one square is twenty six by nine N. So this is how we got the distribution of S N and T N. पहले ये बात क्लियर हो गई कि नहीं होगी बच्चों आपको? ये सबसे पहले तो यही निकालना था आपको, निकाल लिया। अब काम की बात, ध्यान से सुनना है आपको, बिल्कुल ध्यान से सुनना है। मैं एक करा रहा हूँ, फिर बाकी ऑटोमेटिकली हो जाएंगे आपके। तो अल्फा वन पूछ रहा है आपसे, limit n tends to infinity है, ध्यान दीजिएगा प्लीज़, एक ही से ही सारा काम हो जाएगा आपका। आपको दिया मॉड एस एन, तो अगर ये मॉड हटाता हूँ तो एस एन माइनस हाफ किसके बीच में आएगा, minus three by four and three by four, correct है बेटा? हम्म। अब माइनस हाफ को दोनों तरफ लेके जाओगे आप तो प्लस हाफ हो जाएगा माइनस थ्री बाई फोर, और ये एस एन हो गया, और ये भी one by two plus three by four. अब क्योंकि एलसीएम फोर लेंगे तो यहाँ टू ले लेते हैं, यहाँ फोर, तो माइनस में आएगा ना यहाँ पर, ओके माइनस में आएगा, minus one by four something like this S N, and this is five by four something like this. Okay, now we bring it to the standard normal distribution. तो मीन से माइनस करेंगे, राइट? तो minus one by four minus one और स्टैंडर्ड डिविएशन से डिवाइड, याद है ना आपको ये बात, minus one by four minus one और स्टैंडर्ड डिविएशन से डिवाइड। अब स्टैंडर्ड डिविएशन के रूट में एन है कि नहीं है बताओ, है ना? तो यहाँ minus one upon root two by three N, यहाँ minus one upon root two by three N. अब इस पर क्या करना है आपने, limit n tends to infinity, तो जो भी आंसर आएगा will be between minus infinity and infinity. तो माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी में टोटल Probability क्या होती है, one, so alpha one is one. Of course full range के अंदर Probability वन होगी। तो अब आपको सब में ढूंढना है कि अगर आ रहा है आपका z minus से minus minus something upon minus something into root n, या एन आ रहा है समथिंग, Now you to identify in all these four cases कि क्या सबके अंदर ऐसा आ रहा है माइनस रूट एन और n something and root n and something plus, तो आ रहा है लिमिट एन टेंड्स टू इन्फिनिटी करने पे माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी आ रहा है और सब केस में उन्हीं में वन ही आंसर आएगा। अब आपको ये आइडेंटिफाई करना है, तो ये भी वन ही आएगा आपका, ये भी वन आएगा, लेकिन ये ज़ीरो आएगा बिकॉज ये कैसे आएगा बेटा, इन्फिनिटी से इन्फिनिटी या माइनस इन्फिनिटी से माइनस इन्फिनिटी ऐसे आएगा ये आपका। तो आप इस तरह से सॉल्व करेंगे तो you will get alpha one is one, alpha two is also one, alpha three is also one, alpha four is zero, ये आएगा आपका, राइट। तो अब सबकी वैल्यू रखो, one plus two plus three plus zero, six is the answer. तो A is the answer. I hope समझ में आया होगा आपको, क्योंकि मैं इस पर लिमिट एन टेंड्स टू इन्फिनिटी लगाऊंगा तो रूट थ्री एन ऊपर आ जाएगा, तो माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी आएगा और विच इज़ वन ऑलवेज, जो हमेशा वन होगा बच्चों। तो बहुत आसान क्वेश्चन था। अब इसमें फटाफट आपको देखना है। अब जैसे यहाँ पर भी है लेस देन वन है, तो कैसे करोगे एस एन को भी, इसको भी, how you will do it. देखो करके देखते हैं, अब चलो आपके सामने करता हूँ। S n minus one by three is between minus one and one. अब वन बाई थ्री उतर गया, बताओ माइनस वन तो बड़ा होगा ही होगा ना बेटा, तो मतलब ये वाली वैल्यू नेगेटिव आएगी, है ना, माइनस टू बाई थ्री, और फिर माइनस वन और करेंगे तो और सच सोने पे सुहागा, माइनस ही हो गया मतलब, है ना। और डिवाइड बाय, डिवाइड बाय क्या करेंगे, स्टैंडर्ड डिविएशन, तो रूट थ्री एन ऊपर चला जाएगा अपॉन टू, लो जी, और जेड ऐसे यहाँ पर आएगा root three n upon two, और ये प्लस वाली वैल्यू आएगी, तो माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी ये भी वन आएगा आंसर आपका। ऐसे आपको टी एन भी चेक करना है, क्योंकि टी एन का भी आपने डिस्ट्रीब्यूशन तो निकाल ही दिया ना बेटा, वो भी तो एक्सप्रेशन सेम ऐसा ही है, थ्री एन है नीचे, नाइन है नीचे, तो चारों पार्ट करने हैं आपको, ये वन है, ये भी वन है, ये भी वन है, और ये क्या है, ज़ीरो आएगा। तो आप वैल्यू पुट करके आंसर आसानी से निकाल सकते हैं। आप भी बोलोगे क्यों इतनी जगह नहीं थी इस शीट पे मेरे पास, मेरे को कम समय में ख़त्म करना था, तो कैसे करना था, इसलिए मैंने आपको एक तो पूरा कर दिया है पार्ट, बाकी दूसरा आपको बता दिया, तीसरा चौथा भी आप कर पाएंगे ऐसे ही। Thank you very much.